आज की Q&A session में आपका स्वागत है। आज मैं आपको आपकी क्वेरीज जो मेरे को आप रेगुलर कमेंट सेक्शन में लिखते हैं उनको मैं इकट्ठा करके उन क्वेरीज के आंसर देने की कोशिश करता हूँ। आपके हर छोटे सवाल मेरे लिए बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। आपके सुझाव मैं रेगुलर लेता हूँ और उस पर जितना कोशिश हो सके उससे मैं बेटर इम्प्रूव करने की कोशिश करता हूँ। तो आपका जिस हिसाब से प्यार मिला है मेरे को, आप ये कंटिन्यू मुझे कमेंट सेक्शन में बताते रहिए। मुझे आपके क्वेश्चंस बहुत अच्छे लगते हैं क्योंकि मैं कोशिश करता हूँ आपके क्वेश्चंस को मैं आंसर कर पाऊँ, आपकी एक्सपेक्टेशंस को मैं मीट आउट कर पाऊँ। तो आज का Q&A session हम शुरू करते हैं और मैं आपके एक एक करके क्वेश्चंस के आंसर देता हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज के Q&A session को और मैं एक एक करके आपके क्वेश्चंस के आंसर देता हूँ।
नमस्कार, मैं हूं Pradeep Mishra, the property Mishra show में आपका स्वागत है। यहां हम आपको प्रॉपर्टी और Property market की हकीकत बताते हैं, नो बकवास, डायरेक्ट काम की बात। चलिए शुरू करते हैं।
पहला क्वेश्चन मेरे पास है, I heard that metro will come at sector 104, is it right? देखिए, मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, जीएमडीए और एचएमआरटीसी द्वारा अगस्त 11 को एक बैठक की गई, जिस बैठक के अंदर इन प्रिंसिपल अप्रूवल 101, 104 के बीच में जो मेट्रो लाइन आ रही थी और डिपो आ रही थी, मतलब मेट्रो स्टेशन और डिपो, इसको चेंज करने का प्लान कर लिया है। मतलब इसको सेक्टर 33 में जहां ओपन स्पेस जोन वाली लैंड है वहां शिफ्ट करने का प्लान कर लिया है, क्योंकि यहाँ अभी भी एक एकड़ लैंड एक्वायर नहीं हुई थी और एचएमआरटीसी या जीएमडी को ये लगता है कि करीब 500 करोड़ रुपए हम इससे बचा सकते हैं। इस कारण से इसको होल्ड पे डाला है और कोशिश कर रहे हैं कि इन प्रिंसिपल अप्रूवल जैसे हो चुका है, जैसे ही फाइनल अप्रूवल आता है तो इस लाइन को यहाँ से हटा दिया जाएगा। मतलब 1.85 किलोमीटर का जो स्पर है जो एक्सप्रेसवे से कनेक्ट करता है उसमें रोक लग सकती है। तो अभी इसको फाइनल होने के बावजूद भी आप फाइनल ना माने, क्योंकि जब तक काम शुरू नहीं हो जाता तब तक चेंजेस आते हैं और अथॉरिटी टाइम टू टाइम कुछ कुछ नया करती रहती है। तो जब काम शुरू हो जाए इसे आप तभी मानिएगा, क्योंकि यहाँ सब अप्रूव होने के बाद भी, सेंटर से अप्रूव होने के बाद भी, क्योंकि इस प्रोजेक्ट को पीएम गति शक्ति के अंदर अप्रूव किया गया है, उसके बावजूद भी इसमें नए चेंजेस पे वर्क कर रही है अथॉरिटीज़। क्या रीज़न है, क्या मोटिव है, ये आप सब जानते हैं और समझते हैं। आपको क्या रीज़न लगता है ये मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। और इस पर डिटेल्ड वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ, अगर आपने नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन में मैं इसका लिंक दे रहा हूँ, आप इसको ज़रूर देखिएगा। उसमें आपको एग्जैक्ट क्लैरिटी मिल पाएगी कि आखिर अथॉरिटीज़ ने क्या किया है और कैसे ये आपको इम्पैक्ट करने वाला है। अगला क्वेश्चन मेरे पास मिस्टर जयंत भगुना का है। मिस्टर जयंत भगुना लिखते हैं, Mishra ji please raise Issue with corrupt government officials to remove bajri, sand, mud from Upper Dwarka Express Road because almost half of the road is covered and dangerous for two-wheelers. Vacuum cleaning vehicle can also clear road. There must ghost employees, those are only exist in paper but not present in, in ground. Please forward mail ID of government officials whom we can approach. यहाँ पर और हमारा ये चैनल अथॉरिटीज़ देखती हैं, उसे फॉलो करती हैं। आप अपने कंसर्न्स नीचे कमेंट सेक्शन में भी लिख सकते हैं, अथॉरिटीज उनको भी देखती है, लेकिन आपको एक राइट अप्रोच बनाने की ज़रूरत है। यहाँ अकेले कुछ नहीं होता है, यहाँ ग्रुप में आपको आवाज़ उठाने की ज़रूरत है और अथॉरिटीज़ को टैग करने की ज़रूरत है। आजकल सोशल मीडिया सबसे अच्छा प्लेटफॉर्म है जिस पे आप अथॉरिटीज़ को टैग कर सकते हैं। ट्विटर ने बहुत अच्छा एक रोल प्ले किया है, तो आप ट्विटर पे जाके, जिसे अब एक्स कहा जाता है, उस पे जाकर डिफरेंट अथॉरिटीज़ को टैग करके अपने इश्यूज़ को रेज कर सकते हैं। ग्रुप में अगर बहुत सारे लोग अफेक्टेड हैं तो आपकी आवाज़ ग्रुप में लोग जब उठाते हैं तो अथॉरिटीज़ को मजबूरन जगना पड़ता है। तो मैं आपसे ये कहूँगा कि ट्विटर पे जाइए, जो रिस्पेक्टिव अथॉरिटीज़ हैं, जो कंसर्नड अथॉरिटीज़ हैं, उनके ट्विटर को, मतलब सोशल मीडिया के डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स पे जाकर अगर आप उसे टैग करते हैं तो यहाँ अथॉरिटी तक आवाज़ पहुँचती है और अथॉरिटी उसका संज्ञान भी लेती है। आपका इशू जायज़ है, ज़रूर यहाँ पर जो वैक्यूम क्लीनिंग द्वारा रोड की क्लीनिंग होनी चाहिए, क्योंकि जब रोड़ी पड़ी होती है, बजरी पड़ी होती है रोड पे और उसे क्लीनिंग नहीं की जाती तो टू व्हीलर्स के लिए ये बहुत बड़ा एक्सीडेंट का मेजर रीज़न बन जाता है। तो मुझे उम्मीद है अथॉरिटी जो मेरे प्रोग्राम को सुन रही है उसे उस पर एक्शन लेना चाहिए और इस इशू को जल्द से जल्द कैसे रिमूव किया जाए जिससे यहाँ के रेजिडेंट्स अपर Dwarka Expressway के बेनिफिटेड हो पाएँ और पीपल को हम सेव कर पाएँ, एक्सीडेंट से हम बचा पाएँ, ह्यूमन को हम बचा पाएँ, इस पे अथॉरिटी को वर्क करना चाहिए। अगला क्वेश्चन है मेरे पास मिस्टर नितेश मित्तल का। मिस्टर नितेश मित्तल लिखते हैं, Pradeep ji, always like your videos, I have few questions. Any update on ROB from sector 111 to Rezang La Chowk? तो नितेश जी, आपने तीन क्वेश्चन पूछे हैं। पहले क्वेश्चन का मैं आंसर दे दूं। लैंड अवेलेबिलिटी थोड़ा सा कंसर्न वहां पर आ रहा है। जी हाँ, जीएमडीए ने कुछ छोटे पार्सल्स हैं जो अभी एक्विजिशन नहीं हुए हैं। ओवरऑल जीएमडीए इस पे वर्क कर रही है। जैसे ही लैंड अवेलेबल प्रॉपर हो जाती है, इस काम को जल्द से जल्द शुरू किया जाएगा। क्योंकि काम अभी शुरू नहीं हुआ है, टेंडरिंग प्रॉपर कंप्लीट नहीं हुई है, तो मैं आपको एग्जैक्ट डेडलाइन अभी नहीं बता सकता हूँ। अगला इशू आपका है, any update on service lane from Dwarka Expressway to Bajghera ROB. देखिए, यहाँ पर जीएमडीए को एनएचएआई को लैंड हैंडओवर करनी है और जिस स्लिप रोड की आप बात कर रहे हैं वहाँ अभी भी जीएमडी द्वारा एनएचएआई को लैंड हैंडओवर नहीं हुई है। जैसे ही लैंड हैंडओवर होती है वो स्लिप रोड का काम जो रुका हुआ है, जिसके कारण अभी भी दिल्ली की तरफ से अगर आप आते हैं तो आपको रॉन्ग साइड लेना पड़ता है, अंडरपास क्रॉस करके रॉन्ग साइड लेफ्ट टर्न लेना पड़ता है, जो अपने आप में एक्सीडेंट के बड़े कारण बन सकते हैं। तो इस पे जीएमडीए ऑलरेडी वर्क कर रही है और यहाँ थोड़ा फास्ट वर्क करने की ज़रूरत है, क्योंकि एक्सप्रेसवे गुड़गांव पार्ट का अब खुलने के वर्ज पे यहाँ बायर्स, यहाँ पे लोगों के लिए ये एक्सीडेंट का सबब बन सकता है। तो जीएमडी अगर आप मेरी बात सुन रहे हैं तो आप इस पे वर्क कीजिए कि यहाँ पर आम आदमी को, जिससे आसपास के रहने वाले लोगों को यहाँ राहत मिल पाए। नितेश जी, तीसरा क्वेश्चन आपका है, do Dwarka Expressway residents which are near Delhi border also have to pay toll when toll booth is operational? जी हाँ नितेश जी, मतलब अब आने वाले टाइम में टोल ऑनलाइन की तरह काम करेगा, यहाँ पर कोई मैनुअल लोगों का बैठना नहीं होगा। तो आप आसपास के एरिया में अगर रहते भी हैं तो यहाँ उसके बावजूद आपका टोल लगेगा, चूँकि मैनुअल नहीं है और ऑनलाइन ऑपरेशनल है ये, तो यहाँ पे फास्ट टैग लगा होगा और फास्ट टैग से अब आप क्रॉस करेंगे तो ऑटोमेटिक आपकी अमाउंट, आपकी जो मनी है टोल क्रॉस करने के जो फीस है वो ऑलरेडी डिडक्ट हो जाएगी। लेकिन ये तब तक आपका टोल वहाँ नहीं लगेगा जब तक पूरी तरह से Dwarka Expressway ऑपरेशनल ना हो जाए, तब तक एंट्री आपकी फ्री रहेगी इस एरिया में। अगला क्वेश्चन मिस्टर विकास जायसवाल जी का है। विकास जी मुझसे पूछते हैं, what is the status of land acquisition of 100 एकड़ green area in sector 102A? Vikas ji, अभी तक जीएमडीए ने वहां लैंड एक्विजिशन इनिशिएट नहीं किया है। टीडीआर के तहत बहुत जगहों से लैंड जो अथॉरिटीज़ को मिल रही है उसी पे वर्क हो रहा है, लेकिन अभी वो बड़ा पार्सल है, चूँकि ग्रीन एरिया बहुत बड़ा है तो उस पर अभी तक पूरा वर्क होता मुझे नहीं दिख रहा है। मास्टर प्लान के अंदर ज़रूर ये, ये मार्क्ड है, लेकिन पेपर वर्क अभी पूरी तरह वहाँ ग्रीन एरिया का जो होना चाहिए वो नहीं हो पाया है। तो मेरी आपसे गुजारिश है कि अपने कंसर्न्स आप जो रेलिवेंट अथॉरिटी है, गवर्नमेंट के पोर्टल्स हैं, उनमें टैग कीजिए, ईमेल कीजिए, ट्विटर पे जाइए और टैग करके आप अपने इश्यूज़ को ग्रुप में रेज कर सकते हैं। जैसे मैंने पहले भी बताया कि जब आप अपने इश्यूज़ को रेज करते हैं तो वहाँ अथॉरिटी सुनती है और जो बेस्ट पॉसिबल वे आउट है उसको भी निकालने की कोशिश करती है। तो आप लगातार अपनी आवाज़ उठाते रहें, हम टाइम टू टाइम अपने प्रोग्राम के थ्रू आपकी आवाज़ अथॉरिटीज़ तक पहुंचा देते हैं। अगला क्वेश्चन मेरे पास मिस्टर किशोरी लाल जी का है। किशोरी लाल जी मुझे लिखते हैं, good information and is mutation in society flat is necessary. Kishori Lal ji, मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, अगर प्रॉपर्टी फर्स्ट टाइम बायर है, आपने डेवलपर से प्रॉपर्टी खरीदी है, तो फर्स्ट आपकी कन्वेंस डीड होती है। जब कन्वेंस डीड होती है तो अथॉरिटी को सारी डिटेल होम बायर्स की, किसकी क्या शेयर होल्डिंग है, वो सारी डिटेल्स डीड ऑफ डिक्लेरेशन के थ्रू अथॉरिटी में सबमिट की जाती है।
प्रॉपर्टी आईडी बनती है, उसके बाद आपकी नाम पे कन्वेंस डीड होती है। तो जब ये सारा प्रोसेस होता है तो अथॉरिटी में, रेवेन्यू रिकॉर्ड में, म्युनिसिपल रिकॉर्ड्स में आपका नाम ऑलरेडी दे दिया जाता है। लेकिन अगर आप प्रॉपर्टी सेकेंडरी मार्केट में ख़रीद रहे हैं, डेवलपर के सेल ना खरीदते हुए आप किसी थर्ड पार्टी से ख़रीद रहे हैं और वो प्रॉपर्टी ऑलरेडी पोजीशन ले चुके हैं, कन्वेंस डीड अपने नाम करवा चुके हैं, तो यहाँ पर जब आप टाइटल ट्रांसफ़र कराते हैं तो सेल डीड के साथ साथ आपको अथॉरिटी में, रेवेन्यू रिकॉर्ड में जहाँ मेंटेन किया हुआ है, जो आपकी अर्बन लोकल बॉडी है, वहाँ जाके आपको ज़रूर रेवेन्यू रिकॉर्ड में आपको अपना नाम चेंज करा लेना चाहिए। सेल डीड की कॉपी लेके आपको और जो भी टैक्स की अपडेटेड रिसिप्ट्स लेके जब आप जाते हैं तो वहाँ आपका रेवेन्यू रिकॉर्ड में नाम चेंज हो जाता है। तो म्यूटेशन 100% मैंडेटरी है। अगर आप सेकेंडरी मार्केट में ख़रीद रहे हैं तो आपके म्यूटेशन ज़रूर करा लेना चाहिए। अगला क्वेश्चन है मेरे पास, सर एलान मिराकल से मल्टी यूटिलिटी कॉरिडोर कब बनेगा, कैन यू प्लीज़ एडवाइस? देखिए मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, देखिए सरफेस कनेक्टिविटी जो है मल्टी यूटिलिटी कॉरिडोर से, मतलब एक्सप्रेसवे चूंकि बन चुका है तो सरफेस कनेक्टिविटी उस कॉरिडोर को ऑलरेडी मिल चुकी है। फर्दर जीएमडीए और मानेसर म्युनिसिपल कॉरपोरेशन का इस टाइम कोई ऐसा प्लान उस एरिया की डेवलपमेंट को लेके हाल फिलहाल कोई बहुत ज़्यादा एग्रेसिव मोड नहीं दिख रहा है मेरे को। यहाँ पे एक दो लैंड पार्सल्स हैं जो एक्विजिशन रिलेटेड इश्यूज बचे हुए थे, जैसे ही वो इश्यूज क्लियर हो जाते हैं तो यहाँ से डायरेक्ट मानेसर तक की कनेक्टिविटी ऑपरेशनल हो जाएगी। तो मेरे को लगता है अभी साल से डेढ़ साल का टाइम और लगेगा, तो यहाँ से मानेसर तक की कनेक्टिविटी आप फर्दर फ्यूचर में एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन मेरे पास मिस्टर गुप्ता का है। मिस्टर गुप्ता मुझसे पूछते हैं, when the road from 99A to Pataudi road, I think upper Dwarka expressway, will get connected crossing the Jaipur super expressway near ATS Marigold. Mister Gupta, यहाँ जीएमडीए को डीपीआर प्रिपेयर करना है और डॉक्यूमेंट जो लैंड एक्विजिशन के रिलेटेड है वो जीएमडीए को यहाँ करना है। अभी चूंकि इसमें कोई टाइमलाइन मेरे को नहीं दिख रही है तो मैं आपको एग्जैक्ट फिनिशिंग टाइम इसका नहीं बता सकता हूँ कि ये कब तक पूरा हो पाएगा। मेरे को यहाँ अभी थोड़ा सा समय और लगता हुआ दिख रहा है। वैसे जीएमडीए इस पर ऑलरेडी कनेक्टिविटी पे वर्क कर रही है। अगला क्वेश्चन मिस्टर सौरभ का है मेरे पास। मिस्टर सौरभ लिखते हैं, I have a plot in BPTP Amstoria sector 102, should I book profit and invest in some apartment और should I construct builder floors and make rental income from it? Mister Saurabh, मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि यहाँ बहुत सारे पॉइंट्स हैं जो आपको कंसिडर करने की जरूरत है। आपको इस एरिया का वाटर टेबल कंसिडर करना है, इस एरिया का जो रेंटल इनकम ट्रेंड है वो स्टडी करना है। यहाँ प्रॉपर्टी प्राइस ट्रेंड है, इसको आपको स्टडी करने की ज़रूरत है। और ऐसे बहुत सारे एस्पेक्ट्स हैं जिसको आपको प्रॉपर्टी खरीदते या बेचते टाइम स्टडी करना चाहिए। बहुत सारी चीज़ें हैं, मैं सारी चीज़ें आपको नहीं बता पाऊँगा क्योंकि Q&A session है, मुझे बहुत सारे क्वेश्चंस लेने पड़ते हैं और प्रोग्राम बहुत बड़ा हो जाता है। इसमें डीप एनालिसिस की ज़रूरत होती है। प्रॉपर्टी खरीदना अपने आप में एक साइंस है। प्रॉपर्टी एक ऐसी चीज़ नहीं है कि घर से निकले और जाके हमने शॉपिंग कर ली, पसंद आया चीज़ ले ली। प्रॉपर्टी अगर इन्वेस्टमेंट के लिए ले रहे हैं तो बहुत सारे एस्पेक्ट्स आपको स्टडी करने पड़ते हैं। और उसी तरह से अगर आप अपनी इन्वेस्टमेंट को बेच रहे हैं और दूसरी जगह कहीं इन्वेस्टमेंट करने के लिए आप ले रहे हैं तो अगेन बहुत सारे एस्पेक्ट्स आपको स्टडी करने पड़ते हैं। तो यहाँ इस प्रोग्राम के थ्रू इतने सारे क्वेश्चंस के आंसर दे पाना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा मेरे लिए। बाकी मेरा नंबर दिया हुआ है स्क्रीन पे, आप मुझे कॉल करके अपॉइंटमेंट फिक्स करके आके मिल सकते हैं। मैं कोशिश करूँगा कि आपके सारे इश्यूज़ को कंप्लीट मैनर में आपको मैं एक्सप्लेन कर पाऊँ और आपको फैसिलिटेट कर पाऊँ मैं। Next question mister Sareen Dwarka से मुझसे लिखते हैं। मिस्टर सरीन लिखते हैं, please educate us on any plan district parks oblique cultural centres around Dwarka expressway sector. Mister Sareen, यहाँ आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं कि कल्चरल सेंटर की अगर हम बात करें तो आईआईसीसी जिसे यशोभूमि का नाम दिया गया है, ये ऑलरेडी ओपन हो चुका है। अगले दो साल में पॉसिबल है कि यहाँ 200 प्लस इवेंट्स जो कि बुक हो चुके हैं, वो आज की डेट के हिसाब से करीब 200 के आसपास इवेंट्स यहाँ हो सकते हैं। तो बहुत बड़ी डेवलपमेंट है एक्सप्रेसवे के लिए। साथ में आपने कहा कि पार्क्स और कम्युनिटी सेंटर, तो एक्सप्रेसवे के आसपास जो पार्क्स हैं जहां लैंड अथॉरिटीज़ के पास ऑलरेडी है, वहां अथॉरिटीज़ ने पार्क डेवलपमेंट शुरू कर दी है। कम्युनिटी सेंटर भी कई जगहों पे बनाए गए हैं। तो धीरे धीरे ये प्रोसेस शुरू हो चुका है और धीरे धीरे जहाँ पे नहीं हुआ है वहाँ पे भी एक्सपेक्टेड है कि जल्दी ये काम पूरे हो पाएंगे और Dwarka Expressway के होम बायर्स को बेनिफिट भी मिल पाएगा। लेकिन प्रोसेस थोड़ा सा पार्क डेवलपमेंट का, चूँकि लैंड एक्विजिशन रिलेटेड बहुत सारे इश्यूज होते हैं अथॉरिटी के पास, तो यहाँ मुझे प्रोसेस में थोड़ा सा टाइम ज़्यादा दिख रहा है। और ओवरऑल आईआईसीसी की डेवलपमेंट, जिसे यशोभूमि कहते हैं, ये अपने आप में Dwarka Expressway के लिए एक लैंडमार्क लोकेशन है और इसका बेनिफिट Dwarka Expressway को बहुत ज़्यादा होने वाला है। तो यहाँ मैं क्वेश्चन आंसर सेशन को ख़त्म करता हूँ। उम्मीद है मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। ज़्यादा से ज़्यादा इस इन्फॉर्मेशन को शेयर कीजिए जिससे कि वो लोग जो खरीद चुके हैं या ख़रीदने वाले हैं उन तक ये सारे इन्फॉर्मेशन पहुँच पाए और कहीं गलत प्रोजेक्ट में फंसने से वो बच पाए, मिसगाइड होने से बच पाए। इस इन्फॉर्मेशन को रेगुलर आप शेयर कीजिए और अगर जानकारी पसंद आई तो लाइक कीजिए, कमेंट करके बताइए आपको जानकारी कैसी लगी और फ्यूचर में और रेगुलर ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए मुझे सब्सक्राइब करें। नमस्कार एंड जय हिंद।